इस मैच को जीत जाती राजस्थान, लेकिन 18 करोड़ का खिलाड़ी बीच में आया, पंजाब को रोमांचक मैच जिताया। इधर पंजाब के गेंदबाज ने विकेट चटकाया, उधर कुर्सी पर उछल पड़ी प्रीति जिंटा। इस गेंदबाज पर आ गया प्रीति जिंटा का दिल। अश्विन ने अपनी टीम के साथ कर दी गद्दारी, इसलिए राजस्थान पंजाब से हारी। ऐसा मौका नहीं मिलता हर बारी। हर खिलाड़ी को 4 करोड़ 20 लाख का हुआ नुकसान, तो गुस्से में बल्ले में आ गई जान। 7 मैच खेलने वाले ने मैदान पर मचा दिया तूफान। जीता हुआ मैच कैसे हार गई राजस्थान? मैच में ये 4 गलती कर बैठी राजस्थान, हार के साथ करना पड़ा भुगतान। जी, राजस्थान की इस हार के बाद हर कोई हैरान है, क्योंकि जिस मैदान पर ओस पड़ रही हो, गेंदबाजों के लिए गेंदबाजी करना मुश्किल हो रहा हो, उस मैदान पर पंजाब के गेंदबाजों ने जिस चाल में राजस्थान के बल्लेबाजों को फंसाया, उसने हर किसी को हैरान कर दिया। राजस्थान की इस हार के बाद एक खिलाड़ी के ऊपर बाहर होने का खतरा मंडराने लगा है। इस मैच को राजस्थान आसानी से जीत सकती थी, लेकिन इन 5 गलतियों की वजह से राजस्थान को मैच में हार का सामना करना पड़ा। पहली गलती, राजस्थान के कप्तान sanju samson ने मैच में टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया, लेकिन ये फैसला उनके ऊपर भारी पड़ा। पंजाब के बल्लेबाजों ने राजस्थान के हर गेंदबाज की जमकर कुटाई की। नतीजा ये हुआ कि पहले 10 ओवर में ही पंजाब के 100 के आसपास रन हो गए। मतलब राजस्थान के गेंदबाज शुरुआती ओवर में विकेट नहीं ले पाए। दूसरी गलती, पहले मैच में फेल होने के बाद भी केएम आसिफ को दूसरा मौका देना। राजस्थान के पास कुलदीप सेन जैसा गेंदबाज बेंच पर बैठा हुआ है, उसके बाद भी संजू ने कुलदीप पर भरोसा नहीं जताया और राजस्थान की गेंदबाजी कमजोर नजर आई। आसिफ इस मैच में कोई विकेट नहीं चटका पाए और 4 ओवर में 54 रन लुटा दिए। तीसरी गलती, बटलर की जगह अश्विन से ओपन कराना। केवल 9 गेंदों के लिए sanju samson ने बटलर की जगह पर अश्विन को पहले भेजकर बड़ा रिस्क वाला फैसला ले लिया और यह फैसला राजस्थान पर भारी पड़ गया। इसके बाद ना तो अश्विन चल पाए और ना ही बटलर रन बना पाए और ना ही जायसवाल। चौथी गलती, देवदत्त पडिक्कल की धीमी बल्लेबाजी। जब राजस्थान को 197 रन चेस करने थे, उस वक्त पडिक्कल बहुत धीमा खेल रहे थे। उसका असर यह हुआ कि दबाव में आकर sanju samson ने भी अपना विकेट गंवा दिया और पडिक्कल भी केवल 21 बनाकर आउट हो गए, जिसकी वजह से राजस्थान और मुश्किल में फंस गई। पंजाब की तरफ से इस मैच में दिल जीता एक 7 मैच खेलने वाले खिलाड़ी ने, जिससे 4 करोड़ से ज्यादा का नुकसान हुआ, लेकिन बल्ले की धार कम नहीं हुई। उस खिलाड़ी का नाम है प्रभसिमरन सिंह। प्रभसिमरन सिंह ने राजस्थान के गेंदबाजों की जमकर धुनाई की। इस नौजवान बल्लेबाज ने केवल 34 गेंदों पर 60 रन ठोककर राजस्थान के खेमे में खलबली मचा दी, जिसमें 7 चौके और 3 गगनचुंबी छक्के थे। इस मैच में अश्विन के एक फैसले को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है, अश्विन का धवन को मानकर ना करना, क्योंकि अश्विन अगर धवन को उस वक्त मानकर कर देते तो शायद पंजाब इतने रन नहीं बना पाती और शायद राजस्थान इस मैच को जीत जाती। अश्विन को देखकर बटलर भी हैरान रह गए, क्योंकि अश्विन आईपीएल में एक बार बटलर को मैनकट आउट कर चुके हैं, तब उसकी बहुत चर्चा हुई थी। लेकिन यह मैच उस वक्त बड़ा रोमांचक हो गया था जब आखिर के ओवर्स में ध्रुव जुरेल और हेटमायर ने तूफानी बल्लेबाजी शुरू की। ऐसा लगने लगा था कि जैसे राजस्थान इस मैच को जीत जाएगी, लेकिन फिर 18 करोड़ के गेंदबाज सैम करन ने ऐसा कमाल करके दिखाया जिसके बाद इस मैच को पंजाब ने जीत लिया। दिल की धड़कनों को थाम देने वाले इस मैच में संजू की गलत ओपनर भेजने वाली गलती राजस्थान पर भारी पड़ गई। वैसे आपको इस मैच पर क्या कहना है? पंजाब की जीत और राजस्थान की हार पर आप क्या कहना चाहते हैं? कॉमेंट करके जरूर बताएं।